हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे google ads copyright content के बारे में। मैं आज कंप्लीट आपको जानकारी दूंगा कि जो भी ये google ads में कैंपेन चलाना चाहते हैं अपने सॉन्ग का, तो उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं copyright content में, तो मैं वो उसको आज क्लियर करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जो भी google ads का पॉलिसी है वो सबसे ख़तरनाक है। तो आपको अगर गाना कुछ गाना आपको प्रमोट करने का इरादा है तो आपको बहुत एहतियात से, बहुत सोच समझ के आपको वीडियो बनानी पड़ेगी और सॉन्ग बनाना पड़ेगा। दूसरा एक दूसरी बात यह है कि इस वीडियो को मैं हज़ार लाइक लाइक आप लोगों से चाहूँगा, क्योंकि मेरे चैनल पे व्यूज़ तो माशाल्लाह अच्छे हैं, लेकिन लाइक तो कोई ज़्यादा करता नहीं है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए हमारे चैनल को, और इस वीडियो को ख़ास करके लास्ट तक देखिएगा, जिसको copyright content से बचना है। तो शुरू करते हैं। अब आप वीडियो बनाते हो तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि वीडियो में कहीं से भी आप इमेज डाउनलोड करते हो तो बाकायदा किसी साइट से करते हो तो फ्री का अगर डाउनलोड करते हो तो ठीक है। तो कुछ लोग गूगल में जाके कहीं से भी वो राइट क्लिक करके सेव इमेज कर देते हैं और उस इमेज को या वीडियो को अपने वीडियो म्यूज़िक वीडियो में यूज़ करते हैं, तब भी आपको copyright content आएगा। और लूप्स कहीं से भी आप लूप उठा के उस लूप को सेटिंग करके पिच चेंज करके या फिर उसको टेम्पो चेंज करके आप लगाते हो तब भी कॉपीराइट इशू आएगा। google ads में, मैं google ads की बात बात कर रहा हूँ, यूट्यूब की नहीं। ये सारे प्रोडक्ट गूगल के एक ही हैं, लेकिन पॉलिसी जितनी भी हैं इनकी वो सब अलग तरह की हैं, लेकिन सबसे ख़तरनाक पॉलिसी तो google ads की है और गूगल एडसन की भी, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। अब देखिए, मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ मेरा साइट। मैं इस सॉन्ग को प्रमोट किया था। प्रमोट करने के बाद बहुत सारी इसमें प्रॉब्लम्स आई मुझे। तो ये अब कैंपेन चल के एंड हो गया है और एंड हो चुका है, लेकिन फिर भी इसको पहले जो इशू आए थे इसमें देखिए, यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो copyright content, event ticket sale, ये दो इस पर मुझे एक ही वीडियो पे ये दो स्ट्राइक आ चुका था, डिस इस वजह से डिसअप्रूव हो चुका था। अब ये copyright content इसलिए था कि मैंने ये लिरिकल टाइप का वीडियो बनाया था। इसमें एक छोटा सा इमेज मैंने इंटरनेट से डाउनलोड करके वो गूगल में जाके इमेज इमेजेस में जाके राइट क्लिक करके सेव करके इसमें लगाया हुआ था, तब इस पर कॉपीराइट आया, तब मुझे दोबारा से एडिट करके फिर दोबारा से कैंपेन चलाना पड़ा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि छोटी सी गलती भी आपको डिसअप्रूव कर सकती है, copyright content में ले जा सकती है या फिर इवेंट टिकट सेल के इसमें पॉलिसी में ले जा सकती है या फिर बैनरी ऑप्शन में ले जा सकती है। बहुत सारी इनकी पॉलिसीज़ हैं, तो उस हिसाब से चलना पड़ता है। टाइटल या डिस्क्रिप्शन में आप कहीं भी किसी भी कंपनी का नाम देते हो, किसी भी सोशल मीडिया का नाम देते हो, तब भी आपको कॉपीराइट इशू आ सकता है। टैक्स में भी आप ध्यान रखिएगा, किसी ब्रांड कंपनी का नाम ना दें, तब भी आपको कॉपीराइट इशू आएगा। इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं कॉपीराइट इशू के लिए, तो उस बात को ध्यान रख के। और कुछ लोग मुझे मैसेज करके ये भी पूछ रहे हैं, सर मेरा कवर सॉन्ग डिसअप्रूव हो चुका है, जबकि मैं इसका म्यूज़िक मैं खुद मैंने खुद रिक्रिएट किया था। तो उन लोगों को मैं ये बताना चाहूँगा कि कवर सॉन्ग वाले, रिमिक्स वाले, रिक्रिएट वाले और ख़ास करके डीजे वाले, डीजे, इन लोगों को ख़ास करके इस बात पे ध्यान रखना चाहिए। google ads अप्रूव नहीं करता है, copyright content में डाल देता है। इसके नीचे यहाँ पे देखो, मैं अब यहाँ पे जाता हूँ, copyright content यहाँ पे लिखा हुआ है रिक्वेस्ट है सर्टिफिकेट। आपको सबसे पहले जिस कंपनी का गाना है आप उसको कवर वर्जन में गा रहे हो, उस कंपनी को आपको ईमेल करना पड़ेगा। सबसे पहले ईमेल करने के बाद वहाँ से उनका सर्टिफिकेट आएगा आपको, आपको परमिशन हो, परमिशन का सर्टिफिकेट आएगा कि आप कर सकते हो। तब आप इस तरह का ऑप्शन आने के बाद यहाँ पे जाके सर्टिफिकेट को अप्लाई करके उनको सेंड करने के बाद आपका अप्रूव हो सकता है। तो कोई भी कंपनी ऐसे ही किसी को सर्टिफिकेट नहीं देते हैं, तो उसको उनको ईमेल करना पड़ता है। अब वो ईमेल करने का तरीका मैं आपको कभी अगली वीडियो में, अगर किसी आर्टिस्ट को चाहिए ज़रूरी है तो मुझे कमेंट करें, लाइक करें मेरे वीडियोस को, तब मैं उस पर एक वीडियो प्रॉपर लेके आऊँगा कि किस तरह से कंपनी को ईमेल करते हैं, सर्टिफिकेट कैसे हासिल करते हैं, तो उस बारे में भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। जब तक कंपनी वालों ने आपको कॉपीराइट सर्टिफिकेट नहीं देते हैं तब तक आप जितना भी कर लो आपका ऐड चलने वाला नहीं है। आप उस पर टाइम वेस्ट मत करो, आप ख़ुद के गाने बनाओ, ख़ुद के गाने बनाते समय ख़ुद की ख़ुद की वीडियोग्राफी करो और टेक्स्ट टाइटल डालते समय हर चीज़ का ध्यान रखो। अगर आपको कैंपेन चला के अपनी वीडियो को प्रमोट करना है तब, वरना उसकी भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपका चैनल अच्छा जा रहा है, अच्छा चल रहा है तो उसकी ज़रूरत नहीं है, तो कैसे भी यूट्यूब चला लेगा। यूट्यूब की अपनी अलग पॉलिसीज़ हैं, google ads की अपनी अलग पॉलिसीज़ हैं और गूगल एडसन की, इस तरह की अलग, इनकी अलग अलग पॉलिसी है। इसमें सबसे ख़तरनाक पॉलिसी है google ads की, क्योंकि ये बड़े बड़े कंपनियों से एड्स चलवा, ये एड्स लेते हैं, एड्स चलवाने के लिए बड़ा बड़ा पैसा लगाते हैं, तो इनको बहुत केयरफुली रहना पड़ता है। कहीं से भी गलती हो गई तो उनकी भी बदनामी, तो ये हमारे एक छोटे से वीडियो से उनकी, उनको भी प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। तो ऐसा ना हो, तो इसलिए वो हर छोटी छोटी बारीक बारीक चीज़ों को देख के फिर हमारे चैनल को पर एड रन करवाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। हमको वीडियो बनाना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है। एडिट करते समय गलती से भी आप कहीं का भी इमेज ऐसे ही डाउनलोड करके ना डालें, ऐसे वीडियो चाहे इमेज हो चाहे वीडियो हो, ऐसे ही ना डालें, तो आपको बड़ी दिक्कत कर, दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। फिर उसको री एडिट करके फिर उसको अपलोड करके तब तक आपके व्यूज़ भी ख़राब हो जाएंगे यूट्यूब पर। तो फिर बार बार आप उसको अपलोड करोगे तो उसका वैल्यू भी नहीं रहेगा। तो पहली बात तो ये है कि आप डिस्क्रिप्शन में, टैग्स में किसी कंपनी का नाम ना दें, किसी ब्रांड का नाम ना दें, किसी सोशल मीडिया का लिंक ना दें, तब आपको कॉपीराइट इशू आएगा। और आपके अगर यूट्यूब पर कोई पुराना वीडियो है जिसमें आपने बहुत सारे लूप्स हो या फिर इमेजेस हो या फिर वीडियोस हो कहीं कॉपी करके उसमें डाला हुआ है, तो उसका लिंक अगर आप प्रमोट, जिस वीडियो को आप प्रमोट करते हो उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तब भी आपको कॉपीराइट आ सकता है, इसलिए वो लिंक ना दें। अब इसका solution यही है कि आप जब भी एडिट करोगे वीडियो तो कहीं से डाउनलोड करके राइट क्लिक करके या फिर इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर से इस तरह के वीडियोस को डाउनलोड करके आप अपनी वीडियो में ना लगाएं, क्योंकि google ads का ही बड़ा ख़तरनाक पॉलिसी है। तो हर एक चीज़ को एनालाइज करके उसके बाद आपको एड रन करवाता है, वरना थोड़ा थोड़ी सी भी अगर एक भी इमेज अगर गलती से, चाहे पाँच सेकंड की हो चाहे दो सेकंड की हो, इमेज आप लगाते हो तब आपको बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। कई लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि मेरा ख़ुद का सॉन्ग है फिर भी इस पर copyright content आया है। मैंने जितने लोग के जितने लोग मुझे कमेंट करके पूछे हैं तो उनसे मैंने उन गानों का लिंक मांग के मैंने देखा है, उन्होंने ऐसे ही गलती की है कि इमेजेस लगा दिए हैं, को, कोई लूप्स थोड़ा कॉपी कर किया हुआ है, कोई इमेजेस कॉपी किए हैं तो, तो कोई वीडियो कॉपी किया हुआ है, तो इस वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। copyright content पे वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ, बैनरी ऑप्शन और कॉपीराइट पे, लेकिन उसमें कॉपीराइट के बारे में डिटेल नहीं बताया था, सिंपल सिंपल थोड़ी चीज़ें बताई थी, एक दो चीज़ बताया हुआ था, लेकिन अभी इसमें मैं डिटेल बता रहा हूँ। इसको इस वीडियो को गौर से देखिए, समझिए, और कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आज इस video में इतना ही, बाकी अगर कुछ रहा तो आप कमेंट के हिसाब से मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। जय हिंद।